Hi everyone, Dr. Jay Mehta from Mumbai. आज के वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि क्या आपका AMH value आपके IVF के success rate को डिसाइड कर सकता है या नहीं। बहुत सारे patients जिनको AMH नहीं, स्पेशली लो AMH रहता है, राइट, उनको क्या डर रहता है कि भाई मुझे डॉक्टर ने बताया है मेरा तो AMH का वैल्यू लेस देन 1.2 है, ब्रॉडली मैं आपको बता के रखता हूं मेरा वैल्यू लेस देन 1 है, बराबर। अब मुझे डॉक्टर ने बताया है कि क्योंकि आप में एग का क्वांटिटी बहुत ज्यादा कम है, इसीलिए आपको एग बाहर से लेने हैं, डोनर एग लेने हैं, बराबर। बहुत सारे पेशेंट, अभी तो गवर्नमेंट का रूल आ गया है कि अगर आप डोनर एग कर रहे हो तो आपको पेशेंट को बताकर ही डोनर एग का ट्रीटमेंट करना है। एक जमाने में अपने कंट्री में बिना बताए होता था, ऑलराइट। तो जब कभी भी आप पेशेंट को बताते हो कि हम किसी और के एग यूज करेंगे, ऑब्वियसली पेशेंट थोड़ा सा नाराज हो जाता है, पेशेंट को ये बात अच्छी नहीं लगती and patient gets no further treatment. ये पेशेंट आगे का ट्रीटमेंट बंद करवा देता है, बराबर। पर क्या ये काउंसलिंग और क्या ये बात सही है? ऑलराइट, प्लीज एक चीज में ध्यान में रखना है, ये एक जगह पे मैंने सुना था, ये मेरा खुद का डायलॉग नहीं है तो मैं ये आपको लिख के बताऊंगा कि ovarian reserve and ovarian response, okay, ये दोनों एकदम अलग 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 चीजें हैं, ओके। आपको जब AMH का वैल्यू लो होता है, इसका मतलब ये कि कोई नॉर्मल लेडी है, ऑलराइट, जिसका AMH का वैल्यू let's say between 1.2 से लेके 4 के बीच में रहता है, मान के चलिए उसको 10 एग मिलते हैं, तो जिनका लो AMH रहता है उनको 10 के जगह पे शायद 3 से 4 एग मिलेंगे, बराबर। ये मतलब है इसका। आपका ओवेरियन रिजर्व नॉर्मल जो होना चाहिए उसके कंपैरिजन में कम है। क्या इसका मतलब ये कि अगर आपका AMH का वैल्यू लो है तो आपको ये 3 या 4 एग इंजेक्शन देने के बावजूद नहीं मिलेंगे? Wrong, there is no such thing at all at all. तो उस चीज को आपको टेंशन नहीं लेना है। इस चीज को लो AMH में ज्यादा एग्स निकालने के लिए डबल स्टिम करके एक IVF procedure है, हमने बहुत वीडियोस इस पे लिए हैं, आप ये वीडियोस देख सकते हैं, आपको पता चलेगा कि ये जो 3 या 4 एग है ये अगर हम 2 बार निकालें तो हमको 7 से 8 एग मिलते हैं। इसका मतलब आपको नॉर्मल पेशेंट के बराबरी 10 एग उनमें मिलने वाले थे, आपको डबल स्टिमुलेशन करने के बाद में 7 से 8 एग मिल गए। अगर आपको जानना है कि आपका IVF का success rate सबसे ज्यादा कौन अफेक्ट करता है, तो प्लीज पहले ये जान लीजिए कि नॉर्मल लोगों का IVF का success rate is going to be 35 to 40% live birth, okay.
ये एक नॉर्मल चीज है। जो आप मार्केटिंग सुनते हो, मैं आपको लिख के बता देता हूं कि जो आप मार्केटिंग सुनते हो, marketing is anything more than 50%। हमने तो काफी लोगों का 70-80% भी सुना है, पर चलो 50% 80% का रेंज लेके पकड़ के चलते हैं। All that is going to be pure marketing, understanding. इस चीज को सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो अफेक्ट करता है वो है एज। वेरी वेरी सिंपल, ये वर्ड और ये पॉइंट ध्यान में रखिए। अगर मैं आपको ऐसे बताऊं कि let's assume I have a patient जिसका AMH है 0.8 बट उसका एज is 30, और साइमल्टेनियसली अगर मैं आपको बताऊं कि मुझे पास में एक पेशेंट है जिसका AMH है 1.5, ओके, बट उसका एज is 40, तो अभी आप मुझे बोलोगे सर इसका success rate ज्यादा होगा क्योंकि इसका AMH ज्यादा है। Answer is exactly the reverse. Age ये लेडी का कम है, इसीलिए ये लेडी को सक्सेस इन IVF ज्यादा है। क्यों? क्योंकि कम एज पे, कम AMH होने के बावजूद, कम एग मिलने के बावजूद एम्ब्रियो क्वालिटी बेटर बनती है। Alright, embryo quality is better at low age. जिसका एज कम उसका एम्ब्रियो का क्वालिटी ज्यादा अच्छा। इसके वजह से एज सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है आपके IVF के सक्सेस को प्रेडिक्ट करने के लिए, AMH नहीं। बहुत बार हमने देखा है कि पेशेंट जिसका AMH अच्छा रहता है उसके भी एम्ब्रियो खराब बनते हैं, उसके कारण अलग है, वो हमने हमारे वीडियोस में डिस्कस किए हुए हैं। पर अगर आपको किसी ने लो AMH के नाम पे डायरेक्टली डोनर एग करने का बोल दिया तो you should at least think twice about it. आपको इस चीज के बारे में दो बार विचार करना चाहिए before taking such a step. ध्यान रखिए, गवर्नमेंट ने अभी परमिशन दिया है कि आप कोई घर का डोनर, मतलब आपकी बहन, आपका सिस्टर, आपका फ्रेंड को भी आप डोनर बना के लेके आ सकते हैं अगर आपको ऐसा कुछ करने की जरूरत पड़ी तो। बट प्राइमरीली अगर आपको खुद का बच्चा हो सकता है then you should try, you should go to a clinic जहां पे वो आपको मोटिवेट करे खुद का बच्चा करने के लिए, so that you have your own genetic child. Okay, इस चीज को लेके एनी फर्दर क्वेश्चंस आप कमेंट्स में डाल सकते हैं, मैं या मेरे कोई टीम मेंबर्स आपको आंसर करेंगे। Thank you so much.
Friends, we are available for consulting in Bombay, Indore, Ahmedabad and Bangalore. Bombay is our primary location. All appointment numbers are mentioned in the description. If anyone is genuinely interested, they may contact the hospitals for the same.